दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि पूरे देश में रेलवे की कई सारी परियोजनाएं चल रही हैं, उन्हीं में से एक है ललितपुर सिंगरौली रेलवे परियोजना। जो ये परियोजनाएं चल रही हैं उनमें से तो कुछ परियोजनाएं अपने नियत समय से पूरी हो जाती हैं या यूं कहें उससे भी जल्दी पूरी हो जाती हैं, लेकिन कुछ परियोजनाएं ऐसी हैं जो दशकों तक चलती रहती हैं लेकिन पूरी होने का नाम नहीं लेती हैं, जिसमें कुछ सरकार की गलती रहती है कि समय पर बजट नहीं देती है और कुछ अधिकारियों की गलती रहती है कि अपने कार्य को समय पर पूरा नहीं कर पाते। लेकिन अब इस तरह के अधिकारियों की खैर नहीं जो अपने कार्य को समय पर पूरा नहीं कर पाते हैं। रेलवे ने यह स्पष्ट कर दिया है। आज के अपने हम इस वीडियो में इसी के बारे में बताने जा रहे हैं कि आखिर रेलवे किस नीति पर चलने जा रहा है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक कुमार द्विवेदी और अपने इस विंध्य हृदय यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह जब भी हमारे चैनल द्वारा वीडियो डाली जाए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल सके। आइए दोस्तों, हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, भारतीय रेलवे इतिहास की सबसे बड़ी कार्रवाई करते हुए अपने विभाग के उन्नीस अधिकारियों को नौकरी से निकाल दिया है। जानकारी के अनुसार केंद्र की मोदी सरकार ने खराब प्रदर्शन करने वाले और अक्षम अधिकारियों पर बड़ी कार्रवाई करते हुए सरकारी सेवकों की समय समीक्षा के तहत केंद्रीय सिविल सेवा पेंशन नियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा छप्पन जे बटे आई नियम अड़तालीस के तहत बुधवार दिनांक ग्यारह पाँच दो हज़ार बाईस को विभाग ने उन्नीस अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया है। भारतीय रेलवे विभाग में पिछले कुछ समय से जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जा रही है। सरकारी कामकाज में जरा भी कोताही बरतने पर एक्शन हो रहा है। ऐसे में रेलवे का ये फैसला मानकों पर खरे न उतरने वाले अधिकारियों के लिए बड़ा सबक लेकर आया है। आपको बता दें कि इस ऐतिहासिक कार्रवाई में जो उन्नीस अफसर नौकरी से बाहर किए गए हैं उनमें से दस ज्वाइंट सेक्रेटरी स्तर के अधिकारी बताए जा रहे हैं। ये सभी अधिकारी पश्चिमी रेलवे, एमसीएफ, मध्य railway, सीएलडब्ल्यू, नॉर्थ फ्रंट रेलवे, पूर्व रेलवे, दक्षिण पश्चिमी रेलवे, डीएलडब्ल्यू, उत्तर मध्य रेलवे, आरडीएसओ, ईडी सेल का सिलेक्शन ग्रेड और उत्तर रेलवे में विभिन्न पदों पर तैनात थे। खास बात यह है दोस्तों, अश्विनी वैष्णव के केंद्रीय रेल मंत्री की जिम्मेदारी संभालने के बाद से अब तक करीब सतहत्तर अधिकारियों ने वीआरएस ले लिया है। सूत्रों के अनुसार पिछले ग्यारह महीनों में छियानवे अधिकारियों को वीआरएस दिया गया है। जो अधिकारी अक्षम थे उन्हें ही वीआरएस दिया गया है। इसके पहले दोस्तों हम आपको बता दें, ललितपुर सिंगरौली परियोजना की समन्वय बैठक नौ मई को हुई थी और इस समीक्षा बैठक की अध्यक्षता सीधी जिले की सांसद महोदया आदरणीय श्रीमती रीति पाठक ने की थी। कलेक्टर सीधी ने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया था कि रीवा से सिंगरौली रेलवे से संबंधित समस्त अभिलेखों एवं अद्यतन जानकारी के साथ दिनांक 9 मई 2022 को दोपहर 12 बजे से कलेक्ट्रेट सभागार में उपस्थित हों। और जब यह समीक्षा बैठक समाप्त हुई तब कई सारी इसमें से खामियां उजागर हुई कि बहुत सारे अधिकारी अपने कार्य को समय पर पूरा नहीं कर रहे हैं, जिस कारण से ये जो रेलवे परियोजना है इसमें गति प्रदान नहीं हो रही है। पश्चिम मध्य रेलवे के जिन अधिकारियों को वीआरएस दिया गया है, ये उसी का नतीजा बताया जा रहा है। दोस्तों, किसी भी परियोजना को पूर्ण करने के लिए अधिकारियों का बहुत बड़ा रोल होता है कि यह परियोजना समय पर पूरी हो, लेकिन अगर परियोजना समय पर पूरी नहीं होती है तो निश्चित तौर पर जो बड़े अधिकारी होते हैं ये उन्हीं की गलतियां होती हैं। और अगर समय-समय पर इस प्रकार की कार्रवाई अगर होती रहेगी तो निश्चित तौर पर जो परियोजनाएं चल रही हैं वो ज़रूर समय पर पूरी होंगी। तो दोस्तों, आज की हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह जब भी हमारे चैनल द्वारा वीडियो डाली जाए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मिल सके। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ अगले दिन, तब तक के लिए जय हिंद।